Anticipatory bail क्या होती है? Anticipatory Bail कैसे करवाई जाती है? हेलो नमस्कार दोस्तों, ए के ट्वेंटी फोर में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे Anticipatory Bail के बारे में। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं Anticipatory Bail क्या होती है। Anticipatory Bail का मतलब होता है अग्रिम जमानत, मतलब गिरफ्तार होने से, गिरफ्तारी से बचने के लिए बेल लेना, जमानत लेना, ये Anticipatory Bail कहलाता है। एक तो रेगुलर बेल होती है जो कि गिरफ्तार होने के बाद ली जाती है, और एक Anticipatory Bail होती है जो गिरफ्तार होने से पहले ली जाती है, ताकि पर्सन बेल लेके गिरफ्तार होने से बचा रहे। CrpC section 438 में Anticipatory Bail का प्रोविज़न किया गया है। इसको आप आसान से शब्दों में ऐसे समझ लीजिए कि किसी पर्सन के अगेंस्ट एफआईआर फाइल की गई है नॉन बेलेबल ऑफेंस के लिए। अब पुलिस उसको गिरफ्तार करना चाहती है तो वो पर्सन चाहता है कि मैं गिरफ्तार ना हूँ, तो उसके लिए उस पर्सन को Anticipatory Bail के लिए अप्लाई करना होता है। अगर उसको कोर्ट से Anticipatory Bail मिल जाती है तो फिर पुलिस उसको गिरफ्तार नहीं कर सकती। तो चलिए हम बात करते हैं Anticipatory Bail मिलती कैसे है। जैसे ही किसी पर्सन के अगेंस्ट एफआईआर फाइल की जाती है नॉन बेलेबल ऑफेंस में, तो उसे सबसे पहले सेशन कोर्ट में Anticipatory Bail के लिए एक एप्लीकेशन देनी होती है। एक बार अगर सेशन कोर्ट से Anticipatory Bail रिजेक्ट हो जाती है तो उसके बाद हाई कोर्ट में Anticipatory Bail के लिए अप्लाई करना होता है। वैसे तो ज़्यादातर केसेस में हाई कोर्ट से Anticipatory Bail मिल जाती है, लेकिन इसके लिए एक शर्त है कि आपके पास कोई स्ट्रॉन्ग रीजन होना चाहिए। तो फ्रेंड्स, आप समझ गए होंगे Anticipatory Bail होती क्या है। Anticipatory Bail होती है गिरफ्तार होने से पहले गिरफ्तारी से बचने के लिए जमानत लेना। अगर आपको एक बार Anticipatory Bail मिल जाती है तो फिर आपको पुलिस गिरफ्तार नहीं कर सकती है, फिर आपका ट्रायल चलता है, आपको सिर्फ पेशी में ही जाना होता है। दोस्तों, अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को ज़रूर लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद।